सबस्कार बहुत स्वागत आपका इस लाइट सेशन में मैं हूँ आपके साथ अवंतिका श्रवास्तव निवस्टीटी इनके डिजिल प्लाटफॉर्म पर एक बार फिर से हम आपने सामने एक नए सवाल के साथ आज आए हूँ कॉंग्रिस ने क्या राम मंदर का नियौथा ठुकरा कर अपने पैरों पर पुलाड़ी माली है यह सवाल इसलिए क्योंकि ना सर्फ राजनितिक द्रिश्टी कुन से अगर आप देखी बलकि सामाजिक द्रिश्टी कुन से इस पूरे पैस्ते को कही ऐसे नेता हैं कॉंग्रिस अधिरण जन चौधरी भी प्राण प्रतिश्टा करेक्र पने नहիं जाएंगे आप भी कवेंड्बोक्स में बताएगा कि इस और इस प्रकार से देखते हैं और दूसी तरफ भारती जनता पार्टी जो शुरुवात से उन बयानों की याद दिला रहे है कॉंग्रेस के जिसमें उन्होंने राम की अस्तित्व को ही नकार दिया और एक रिजन पार्टी की तरफ से ये भी दिया जा रहा है कि राजनिती करण इस पूरे चीज का हो चुका और इसलिए हम नहीं पहुंचेंगे भले ही प्रांट प्रतिष्टा सम्हारों की बाद हो जरूर पहुंचें अब एक खास बात इसमें ये भी है कि राम मंदिर के प्रांट प्रतिष्टा कारिक्रम तो है ही लेकिन मंड़ जो कुछ संत हैं उनकी तरफ से भी नाराज की जाहिर करते हुए आए हैं कई संत के अखेर हमें अगर बुलाया गया है और बुलाया जा रहा है तो उसका कोई औचित भी होना चाहिए इस पर जरू सवाल है लेकिन दूसरी तरफ कॉंग्रेस की कुछ नीता है जो हमारा मुद्दा बन चुका है एक नया टॉप करते हुए जरूर कुछ नेता पहुंच रहे हैं अचारे प्रमोथ कृष्णम का इस दिकर आप समझ लेजे को खुल कर बताते हैं कि किस प्रकार की कमी इस पार्टी में है और उससे पार पाना बहुत ज़रूरी हो जाएगा सभी के लिए और अचारे प्रमोथ कृष्णम उ प्रांट प्रतिश्टा कारिक्रम होगा, तो कॉंख्रेस भले ही बढ़ने निताउं को लेकर ना पहुँचे और भले ही अंग्रेस का बैंगरांड यूज कर ना पहुचे लेकिन हम जरूर कारिक्रम में पहुचने बाले हैं प्रांट पतिष्टा सम्हारों से पहले भी आगमन हो रहा है कुछ पार्टियों के व्यक्तियों का और उसकी बाद भी चुकि आपने अखलेश रादव का भी बयान सुना होगा अलग-अलग स्तिति आप अलग-अलग चीजों में देखते हैं लेकिन क्या कॉंग्रेस पार्ट की नेता है तो अपनी राजनीती का दारा दूर रखकर जरूर इसे समझेंगे और एक बड़ी जन भावना की केंद्र के तौर पर इसे देखेंगे लेकिन इसके बाबजू अभी तक कोई खास प्रतिक्रिया नहीं कोई भी इस चीज को शायद राजनीती से तर रख नहीं प कि विपदा कॉंग्रेस के लिए खड़ी होने वाली है कई ऐसे राजनीतिक विशलेशक जो कहते हैं कि राजनीती से परे होना चाहिए तो जब असल में आप अपने आप को रामभक्त कहते हैं तब बहुत जरूरी हो जाता है कि आप इसका पालन भी करें चूंकि जब परिक कि बड़ी कबर सामने आती है, धार से धार के करवक्तफ पर जनकी तरफ से सीधे तौर पर अलान करव Criminal के बड़ी काविस चलते क्योंकि केंदर के स्तर पर आपने इसको देखा है और बाटी से नाराज़की के चलते इस प्रकार की प्रतिक्रियां सामने आना तो यह कई चीजें बहुत खास हो जाती हैं इस लिहां से समझने में कि आगे कितनी दिल्चस्प होने वाली है राजनीती हैं हमारी स्रयोग मेहर हमारे सजुन है नभीन चाहूँगे क्या बताएं कि प्रकार के आउटपुट आता है इस खबर के बाद यसके आप देखते हैं कि दीपेंडर सिंग ठाकूर सीफ़ा दे चुके हैं जी हां बिल्कुल बताना चाहूंगा कि डिपेंसिंग ठाकूर जो है यह है जिला प्रवक्ता जो है कांग्रेस के इसके साथ ही यह कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता भी यह हैं और इन्होंने जो है इस्तिपा दिया है और इस्तिपा के वल इस बात से नाराज होकर दिया है क्योंकि कांग्रेस के आला नेताओं ने राममंदी प्रानपतिश्टा समारों जो होना था उसका रिमन्परन परस्युकर करें इसी बात से नाराज होकर आहत होकर इन्होंने अपना इस्तिफा दिया है और हला कि हमारी इन्से बात हुई अभी किसी पार्टी में शामिल होने की कर लिखी आफिर को कांग्रेश थे जिसे पर कोई भी बात करने नहीं है लेकिन कहीं इस बारे में बात हुई है। कुछ भी बोलने को तयार नहीं है जी और क्योंकि बड़े इस तरफ पर नवीन ये त्यास्ता हमने देखा है जब अध्यक्ष नहीं जाएंगे और कॉंग्रेस की तरफ सी कोई व्यक्ति जाता है तो हर बार हो सकता है कि मुश्किल ने खड़ी हो उनके लिए भी आप ये समझत चले शायद आवाज उन तक नहीं पहुंच रहे हैं लेकिन जिस प्रकार से आपने नवीन का जो पक्ष है वो भी सुना कि वो उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि जैसे ही धार में एक खबर आई कि दीपेंदर सिंग जो स्तीफा दे रहे हैं वो निश्यत तोर पर ही कोशिश कर कि दीपेंदर सिंग ठाकुर से भी बारचीत कर पाएं चुकि प्रयास्तरत हैं हम इस चीज़ को लेकर क्योंकि बहुत बड़ा भुद्धा अब यह बनता जा रहा है कि एक व्यक्ति जो कि कॉंग्रेस फेस जो प्रवक्ता पद है उससे स्तीफा दे लेता है महज इस लेते हुए लोगों को देखा है वो भी गलती दौराते हुए देखा है अकसर तब आप यह देखेंगे कि निचले स्तर पर इसका प्रमान भी इस रूप में देखने को मिलता है कि हर कारेकरता उनसे कुछ नहीं है बारते जनता पार्टी के कुछ और राजनीती हो सकते है हो हो सकते है कि उनकी राजनीती कुछ और हो लेकिन क्या ऐसे समय पर जब पूरा देश राम मंदिर के प्राण प्रतिष्टा कारेकरम भगवान राम लला के पहुंचने को लेकर बहुत ज्यादा उत्साहित है उस दौरान क्या जरूरी था राजनीती करना यह भी बहुत मैं त नाराज कर दिया है कारेकरताओं को इस निर्णे से जी आप अपना क्रॉशन प्लीज एक बाल दुवारा पुछें क्या यह माने नवीन के बहुत बड़े स्तरपर नाराजगी कारेकरताओं में है इस निर्णे से कॉंग्रेस के जी हाँ बिलकुल बताना चाहूंगा कि जिस एक बाल ठीजों से कारेकरताओं में नाराजगी को मिल रही है और इतना बड़ा कड़ब इन्होंने उठाया है अपने सभी पदो से और पार्टी की प्राठ्विक सद्स्थिता से भी इनोंने इस्तिपा धीया है तो कही निका साथ बात हुए है इनका साथ जो है उन्या ऐसे नोगों के हैं बल्कि आम लोगों के हैं सभी के हैं भगवान स्री राम और इसी के चलते जो है इन्हों ने आहत होकर पार्टी सेश्टी पा दिया है तो कई ने कहा जा सकता है कि पार्टी के कारिकलताओं में जो है इस पुरे मेटर को लेकर नाराज की जरूर देखी जा रही है लोकसभा चुनाव पर असर देखते हैं के नवीन इसका जुए है बिल्कुल डिपेंट ठापूर से हमारी इस पुरे मेटर पर बात वी है उनका एक कहना है कि जो है जिस प्रकार से माहोल बना है और जिस प्रकार से राम मंदी परान प्रतिश्टा का जो है कांगरेस के लेका जो है इरोज कर रहे हैं तो कहीन नहीं इसका अशर आगावी लोकसभा चुनाव में भी रेखाया सकता है और इकन सिंग चापुर का तो यहां चाप तर पर कहना था कि खाने वाले चुनाव जो है लोकसभा चुनाव जो है विजेपी को 400 CTC वड़े उसकी संभावना है और जो है नहीं नहीं जो है जो लगता है कि आने वाले समय में इसी प्रकार से निर्णा के साथ सामने आएंगे जयां बिल्कुल नाराजबी तो जो है कांग्रेस कारेकलता हूं में सब्सक्रीनेता है बाओज्यूद इसके इनोंने इतना बड़ा जो है कि अधिक लिए लेकिन अधिक नाराज़गी तो बिलकुल देखी जा रही है बहुत शुक्रिया फिलाल आपका नवीन ये जानकारी साजा करने के लिए दिपेंद्र जी से बात दरूर करेंगे दिपेंद्र जी एक नेड़ा सामने आता है जिसमें सीरे तोर पर आप स्तीफा देने की बात को स्विकार करते हैं क्या वज़े रही इसके पीछे मूल मंत्र है गुर्श्वामी तुलसीदास जी ने कहा है राम विरोध न उबरेशी शरण विष्णु अजीस राम का विरोध यदी हो रहा है तो राम का विरोध केसे पच सकता है सनातनी को सारी चीजे शिरोधारिय निजदर्म सबसे पहले शिरोधारिय है कल की जो गटना करम हुई माननी सोनिया गांदी जीने माननी माली कारजुन खड़के जीने और माननी चोदरी जीने जिस तरह से निमंतरन को अस्विकारी करके भगवान श्री राम का अपमान किया है तो और विकार नहीं करते हैं? विकार नहीं करते हैं? विकार नहीं करते हैं? कि राम किसी भी पार्टी की बपोती नहीं होना चाहिए? राम आस्था का विशा है? राम कोटी-कोटी के रदय में बसने वाला एक मंत्र है? कि कहा गया है कि कल्यूक केवल नाम अदारा सुमिरी-सुमिरी नर उत्र ही पारा. तो सिर्फ नाम को राम को जपने का काम करें, उसको बजने का काम करें, उसको कोई भी पार्टी वोट के लिए यूस करने का काम नहीं करें, मैं यहीं कहना चाहूँगा. ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इस बाचीत के लिए दीपेंद्र जी, बहुत शुक्रिया जुडने के लिए, उपने थे दीपेंद्र सिंग ठाकुर, जिन्हें आपने सुना, साफ तोर पर कह रहे थे कि विचार धारा जो कॉंग्रेस का ठीक है, उससे समझने का प्रया इतना ही इस डिजिटल प्लाटफॉर्म में फिलाल इस डिसकर्शन को यहीं अंत्र कर रहे हैं, लेकिन कुछ और मुद्दे लेकर जरूर आपके पास आऊंगी, उस पर रंबाचीत करेंगे, फिलाल बहुत शुक्रिया, अबनी रहेगा यूस एठीन के साथ,